मुंबई के मुलुन इलाके में मंगलवार को दिन दहाडे 5 अग्यात हत्यार बंद लुटेरों ने एक फौन में बड़ी लूट को अंजाम दिया है इस ब्लूट का चौकाने वाला वीडियो सोसल मीडिया पर सामने आया है जो अपतिजी से वाइरल हो रहा है वीडियो में देखा जा सकता है कि लुटेरे हत्यारों की नोक पर आफिस में मौजूद है और कर्मचारियों को धमका रहे हैं और आफिस में मौजूद कैश बैग में भर है बताए जा रहा है कि इस दफ्थर से लूट में करेब एक करोड रुपे नगदी लेकर ये लूटेरे फरार हो गए पुलिस के अनुसार घटना मंगलवार दोपहर पांच रास्ता इलाके में अंगडिया सेमाय परदान करने वाली एक फॉर्म में हुई पुलिस ने कहा है कि पांच लोग फरिसर में घुसे और मालिक और अन कर्मचारियों को रिवालवर से ड़ना धमका कर करीब एक करोड रुपे नगदी लेकर ये फरार हो गए उन्होंने कहा है कि पुलिस ने दुकान और इलाके के सीसी टीवी फुटेज की जाज की है और अंगडिया फॉर्म सुल्क के लिए अधिक्तम 24 घंटे के भीतर धन हीरे और अभुश्णों के हस्तांतरण जैसी सेमाय परदान करती है रिपोर्ट के मुताबिक इस मामले में पुलिस ने भारतिय दंट सहीता आईपीसी की धारा और सस्त्र अधिनियम की संबंधित धाराओं में मामला दर्च किया है और आगे की कारवाई पुलिस कर रही है तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाग टैंज